हाई फ्रेंड्स राजवान चिंग मुहली गोल्ड गुरू कुल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत आज का टॉपिक पेरेंट्स और बच्चों को लेकर के जो लोग यह सोचती हैं कि बिजनस करने से पहले बिजनस करने में बहुत ज्यादा रिसक रहते हैं उनके कुछ जो उनके मन में गल्थ भेमी है वो निकालने के लिए भी ये वीडियो बना रहा हूँ वह तो यह जाब और बिजनस में आपर लिए है और नीचे रिस्क लिग दिया है कि रिस्क fact vert क्या क्या है? यदि हम business में देखें क्योंकि हम लोग जब ऐसे हम ऐसे समाज में पैदा हो रहे हैं ऐसे समाज में हम पल रहे हैं बड़े हो रहे हैं जिसमें business को एक बहुत ही negativity के हिसाप से देखा से देखा जाता है जॉब को ही सिक्यूर मन जाता है हमारे जितने भी बच्चे नए बच्चे पैदा होते हैं उसको जनम गुंटी से लेके जब तक वह 25, 26, 27 साल का नहीं हो जाता तो तब तक उसके बारे में यही लोगों की परसेप्शन बनी जाती है कि यह पड़ा लिखके बड़ा होके ओफि जिसर बनके इसकी जिटीगी सेट हो जाएगी जबके ऐसा है नहीं क्यों नहीं है किवके मैं यह रिस्क लिखा मेंने जॉब और विजनस भेरिसका मैंने ये बनाया एक अपनी किताब Not Mad So Bad जो मेरी पंजबी की कताब है Motivational Book है रिस्क को मैंने डिफैन किया था Royal Income Sources After Knowledge Of Management यब आप रिस्क को मेनेज करना सीख जाते हो तो रिस्क जो है आपकी Royal Income Sources में बदल जाता है अब आप सुचो के जॉब में रिस्क है नहीं बिजनस में रिस्की रिस्क हैं भाई पहली बात तो ये कि जब से बच्चा पैदा हो जाता है माँ बाप समाज मामा ताव पुपा जो भी है उसके पीछे लगे जाते हैं कि वो जॉब करे जो आदमी जॉब नहीं करता उसकी नलैक आदमें में गिंती की जती है उसको बेरजगार देखके उसके उपर तर्स करके देखा जाता है सबसे पहली बात ये कि जॉब पॉसिबल है क्या हर बंदे के लिए जो सरकारी जॉब का प्रोलोवन दिया जाता है वो पॉसिबल है सबसे पहले तो पॉसीबली नहीं गॉर्मेंट में किसी में इतना दम नहीं कि इतनी गॉर्मेंट जॉब्स हैं जो क्रियेट कर दे कि हर बंदा एड़स्ट हो जाए अपने देश में जो सबसे ज़्यदा पॉपॉलेशन की जो प्रावलम है पॉपॉलेशन कहीं ज़्यदा है हो जोब के जो चान्सस नाहों कहीं ज़्यादा कंएं पबहिस निए निकल नहीं जटेजिए निजी निकल गई तो फीसें भर-भर के उति कि मतलब कितनी पीज जानी है बट पर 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 फीस दे दे के ही ले लेते हैं और फीस भरने के लिए पिर जब हो अग्जाम देने जाते हैं तो पता नहीं कैसे कैसे जाते हैं 100-200 km दूर पर एक्जाम है, उनके उपर फिर पैसे लगते हैं, कोई अग्जाम पास कर ले फिर इंटर्वी में भज जाता आदमी, तो ये रिस्क ही हैं, कई बार मतलो अग्जाम भी हो गया, इंटर्वी होगी, गौर्णमेंट की तरफ से या कोड की तरफ से कोई restriction आगी, तो वही रुख गया, तो जब उसका दबारे खुलता है, जब दबारे उसको थुरू होता है, तब तक कई लोग overage हो जाते हैं, ये कितना बड़ा रिस्क है, कुछ किया ही नहीं, मतलब उसके उनके लिए कुछ है ही नहीं, job बालों के पास, यदि ये job बाले बंदे, शुरू स अपना शोटा-शोटा काम करना शुरू कर दें, तो definitely उनका जो skill development है, यहाँ पर skill development शुरू हो जाता है, अब पंगा ये है कि हम लोग जो job बाले हैं, जो हम job बाले हैं, तो हम सिर्फ job के पिछे ही भाग रहे हैं, हम अपने आपके सारे दूसरे काम हैं, जो skill development का बाले काम है उनको शोड़ी देते हैं, अब यह मैंने business का लिखा है business model, सट्रागल तो job बाले को भी है, और सट्रागल business model को भी है, अब मैंने इदर दो तिन बंदों का नाम दिया है, जिन में पॉंटी चड़ा जी है, आज वो दुरिया में नहीं है, लेकिन वो कहीं मुरादाबाद में शरागी, धुकान पर काम करते थी, चोटा शोटा काम करते थी, और उन्होंने इतना अपने आपको develop किया, इतना skill उन्होंने अपने आपको develop किया, अपने अंदर, confidence बनाया, नहीं के वो शराग के kink करोबारी के طور पर आ गई, वेव स्टेट hice है, वेव स्टेट कितने म में चल रही है वेव स्टेट का मतलब एक बहुत बड़ा स्टेटस है तो यदि वो छोड़ यह जॉब के पीछे लग जाते पॉंटी चड़ा जी जॉब के पीछे लग जाते तो डेफिनेटल यदि जॉब उनको मिलती 20 जार 30 जार 50 जार की जॉब मिल जाती तो जो पूरे उसका नाम है वो कभी नहीं हो सकता था जॉब बड़ा की और बिजनेस बड़ा की क्या प्रावलम है जो बड़ा बहुत एक नॉर्मल कोर्स पे चलता है कि हमें जॉब यसे ले लेनी ऐसे करना है वह ज्यादा में तरी करता सिर्फ कता भी ग्यान लेता हूँ जबके बिजने वाला ऑवराल ग्यान लेता है जब विजनेश वाला ओवराल ग्यान लेता है उसमें उसकी स्किल ड 59 मेंन अ जाती है मतलो कोमündीकेशन सबी आ ग suiv और दूसरी जाते हैं लोगों के ऐसे लोगों के बीच में चले जाते हैं जो क्रोडर रुपे आलेडी कमा रहे हैं तो वो लोग डेफिनेटली उन जैसी उनकी सोच हो जाती है जबके नौकरी वाला में ऐसा नहीं होता है नौकरी वाला तो एक fixed है जैसे घोडे के अंखों पर खोपे लगा दे जाते हैं वह एक तरफ भागता है इसी तरीके से नौकरी वाला चलता डिगरी की तरफ दयान देता है जबके वेजनस मेन वह सकुल की तरफ दयान देता है, डिगरी हो या ना हो, यदि इनके पास फिर दूसरे नुबर पर मैंने यह हैन्री फोर्ड का नाम लिख है जो कारों जिन्होंने कारी बनाई नहीं 1906 में और लोगों ने इनको डिस्करज किया कि यार आपकी कौन कुछ देगा खाने के लिए तो पैसे निये लोगों के पास लेकिन उसने कार बनाई बनाके जब मार्केट में खड़ी की उसका विजन था उसका विजन था और उसके विजन में के हिसाब से वो आगे निकल गया सकता कारेंविकी और कारेंविकने बाद आज तक नाम में यह अपने जो जौब हलें यह यह काम नहीं कर सकते हैं जब भी जान वाले का थोड़ा थोड़ा बोस विरोध हो जाए तो जौब वहाँ शांत हो जाता है डिप्रेशन में चले जाता है जबकि इनका जितना का नाम मेंने लिखा है एंड्री उकारनेगी वर्ल्ड के अमीर आदमियों पर एक उन्नीसों के आसपास की बात है उन्नीसों दो के आसपास की इनकी इनसे लोग इनको स्लाकर बनाया हुआ था जो बिजनस कमेटी थी कोई तो उनमें इतनी फीज चार्ज करते थे कि हम सोच भी इस ने लिखा है कि अमीर होके मरना नोशी वली बात है यह कहते हैं मैंने 32 साल की उमर तक पैसा कमाया और 32 साल की उमर के बाद पैसा बांटा है उड़ाय उड़ाया मैंने कुछ भी रखना नहीं चाहता था मैं फिर भी मेरे पास पैसा आ रहा है इट इस डिस ग्रेस टू ड देने सारा तो मतलब ये लोग कहां से कहां पहुंच गे इनके पास क्या था सिर्फ सकिल था लोगों के साथ बात करने की कला थी और जबके जौबड़ा वही दस से पांच काम करके बस सारी के सारी उमर ऐसे ही लगा रहता है बहुत अफसोस की बात यह है कि जो एवरेज हमा साली साल तक करवा जाता है साथ साल की उमर तक और सिर्फ हम पंद्रा साल के लिए सारी उमर सारा सारी उमर बदे दी फिर सुए दस से पांच से हमारी लूट होती है हम प्रेशर में रहते हैं अभी बैंक वालों का जब मैं बैंक में काम करता था हमारे पास हमारे स्टाफ मे सबार्डिनेर स्टाफ का मतलब पीयन थे तो आज मेरा क्याल है वह ही काम 10 गुणा पड़ गया है और पुस्ट मुष्ट जो स्टाफ है लेकिन आपने रिस्क को मिनेज करना है ये ब्लेम नहीं करना है, सुनके गाली नहीं देनी के बिजनस में सबसे ज़यदा खराब है या सबसे ज़यदा रिस्क है बिजनस में बिजनस में रिस्क नहीं है बिजनस में बलके रिस्क को मेनेज करने की कला आती है बिजनस में रिस्क को मेनेज कैसे किया जाता है यदि आप रिस्क में आ जाओ तो आप डिप्रेशन में नहीं जाना आपने किस तरीके सोसे निकला ऐसी बातें सीखने को मिलती है जबके job में ऐसी बातें सीखने को नहीं मिलती सो दोस्तो आज के लिए इतनी आप ये समझ सकते हो कि job करनी है या business करना है job करनी है तो क्यों करनी है यदि business करना है तो क्यों करना है इसमें आप differentiate करे देख ले न और कोई आपका जो स्वाल हो वो comment box में लिख सकते हो, आपको ने टपके वीडियो चाहिए, वो भी comment box में लिख सकते हो, चैनल पर नहे हो, चैनल सबस्क्राइब करके गंडी वळला पिटन जुरुद दुबादेना, क्योंकि ये काम आने वाली वीडियो है, ताके आपके दोस्तों के साथ यह जब भीडियो आपके पास आगी आप अपने दोस्तों के साथ उसको लाइक करके शेर कर सको बहुत जल्द झाल